ये एक कहानी है चित्तौर की खुबसूरत रानी पद्मावती और उनकी खुबसूरती के पीछे पागल सुल्तान अलावद दिन्ग खेवजी की रानी पद्मावती जिनको पद्मीनी के नाम से भी जाना जाता है इनका नाम इतिहास के स्वणने मक्षरों से लिखा गया है रानी पदमावती के पता सिंगल प्रांथ के राजा थे जो आज के समय में शुलंका में पड़ता है उनका नाम गंधर्व सेन था और माता का नाम चंपावती था रानी पदमावती बाल्यकाल से ही अत्यंत खुपसूरत और मनमोहत थी महराज गंधर्व सेन में अपनी पुत्री के विवाह के लिए स्वेंबर रचाया था जिसमें भाग रेने के लिए भारत के अलग-अलग राज्यों से बड़े-बड़े राजा महराजा आये हुए थे उसी स्वेंबर में मौझूद थे चित्तौर के राजा राजा रवल रतन सिंग राणी पद्मावती का विबा, स्वेंबर विजेता, चिक्तोड के राजा रवल रतन सिंग के साथ बड़े ही धूमधाम से हुआ राजा रतन सिंग एक बहादूर और शाहशी उद्धा थे वह एक प्रियपती होने के साथ ही एक बहतर शाशक भी थे वेचित तोड के राज्यों को बड़े कुछल तरीके से चला रहे थे उनके सासन में वहाँ की प्रजा हर तरीके से सुखी थी राजा रतन सिंग को कला में भी काफिर उची थी उनके दरबार में एक काफि बुद्धिमान लोग थे उनमें से एक प्रसिद संगितकार राजफ चेतन भी मौजूद थे जो रतन सिंग के काफि प्रिय थे जादा तर लोगों को इस बात की जानकारी नहीं थी कि राजफ चेतन एक जादुगर भी था वे अपने इस कला का उप्योग शत्रुओ को चक्मा या अचम्भित करने के लिए अपाद कालीन समय में इस्तिमाल करता था एक दिन राजफ चेतन काला जादु करते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया जब राज़ा को इस बारे में पता चला कि राजफ चेतन गुप्त रूप से काला जादु करता है तो राज़ा ने उसे राज़ से अपमानित करके निकाल दिया इसके बाद राजफ चेतन ने दिल्ली की तरफ जाने की ठानी और वहां जाकर वे दिल्ली के पास एक घने जंगल में छुपे रहे जहां सुल्तान अकसर शिकार के लिए आया करते थे एक दिन सुल्तान शिकार करने जंगल पहुचे ही थे तभी राजफ चेतन ने बासुडी बजाना शुरू कर दिया बासुडी की आवाज सुनकर सुल्तान ने बासुडी बजाने वादे को ढूनने का आदेश दिया और तब राजफ चेतन स्वेम उनके सामने आये तभी सुल्तान ने उनसे अपने साथ दिल्ली के दरबार में आने का आदेश दिया और दिल्ली जाकर रागफ चेतन ने चितौड राजे की सैनी शक्ति, चितौड गड़ की सुरक्षा, वहाँ की संपती और वहाँ की समराजे से जुड़ा एक-एक राज खोल दिया यहां तक की रागफ चेतन ने दिल्ली के सुल्तान को चितौड के राजा रवल रतन सींग की धर्म पत्नी रानी पद्विनी की खुबसूरती के बारे में सुनने के बाद अलाओ दिन उन्हें मन्ही मन चाहने लगे थे रागत चेतन की बाते सुनकर अलावदिन खिलजी ने कुछे बिनों में चिप्तौर राजी पर आक्रमन करने का मन बना लिया और अपनी एक विशाल सेना चिप्तौर के लिए रवाना कर दी चिप्तौर पहुचते ही अलावदिन के हाथ निराशा लगी क्योंकि उन्होंने पाया कि चिप्तौर को चारों तरफ से सुरक्षित तरीके से सुरक्षा प्रदान की गई है लेकिन वो राणी पद्मिनी के सुन्दर्ता को देखने का और इंतिजार नहीं कर सकते थे इसलिए उन्होंने राजा रतन सिंग के लिए या संदेश भेजा कि वो राणी पद्मिनी को बहन मानते हैं और उनसे मिलना चाहते हैं खिल जी के इस अजीब मांग को राजपुत मर्यादा के विरुध बताकर राजा रतन सिंग ने ठुकरा दिया लेकिन निराश रतन सिंग को अपने सम्राब जी को अलाओ दिन के तिवर प्रकोप से बचाने का एक मौका दिखाए दिया रानी पद्मावती सुल्तान को अपने जलग दिखाने को तयार तो हो गई लेकिन केवल प्रतिबिम्भ में इसके लिए किले के एक उचे बुर्ज में अलाओ दिन खेल जी को खड़ा किया गया उसके सामने एक आइना लगा दिया गया वो बुर्ज के एक दम नीचे एक तलाब था जो बुर्ज में लगा आइने में साफ दिखाई देता था तलाब के तिनारे रानी पदमावती खड़ी हो गई रानी पदमावती का प्रतिबिम तलाब के पानी में पड़ा और तलाब का प्रतिबिम उस आइने में दिखाई दिया और इस तरह पहली बार सुल्तान अलाओ दिन खिल जी ने रानी पद्मावती के रूप को देखा पद्मावती के रूप के बारे में सुल्तान खिल जी ने जितना सुना था उससे कहीं जादा पाया पदमावती को देखते ही अलाओ दिन ने उसे अपना बनाने की ठान लिए शर्त के अनुसार चित्वर के महराजा ने अलाओ दिन खिलजी को आईने में राही पदमावती का प्रतिवन दिखा दिया और फिर अलाओदिन खिल जी को पूरे महमान नमाजी के साथ चित और किले के सातो दर्वाजे पार कराकर उनकी सेना के पास छोड़ने गए इसी अफसर का लाग उठाकर अलाओदिन खिल जी ने राजा रतन सिंग को बंदी बना लिया और इसके बाद उसने संदेश भेजवाया कि महाराजा रतन सिंग को जिर देखना है तो रानी पदमावती को तुरंत अलाओदिन खिल जी के खित्मत में किले के बाहर भेज़ दिया जाए राजा रतन सिंग को अलाओदिन खिल जी के गिरफ्ट से सकुषल मुक्त कराने के लिए रानी पदमावती ने सोनगर के चोहान राजपूत चनरल गौरा और बादल के साथ मिलकर सुल्तान को उसके ही खेल में हराने की ठानी और कहा कि अगली सुबा रानी पदमावती को उन उनके दासियों के भेश में रड़ा के योध्धा मौजूद थे योध्धाव ने दिल्ली के सिना पर आक्रमन कर दिया और इसी चालापी से राजा रतन सिंग को अलाओदिन के गिरफ्ट से चुड़ा लिया गया और रतन सिंग को सुरक्षित रूप से महल पहुचा दिया कहा जाता है कि वासना और लालच इनसान की बुद्ध्वी हर लेती है अलाओ दिनखेव जी के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ सुल्तान को जब खबर लगी कि उनके साथ चल हुआ है तो इस बात को सुनकर सुल्तान पार बबुला हो गये और उसने तुरंत ही चित तौर पड़ राटन करने काम निवनेट लिया राजा की सेना सुल्तान की सेना से जब चोब चुट्धी लेकिन रतन सिंग्के पास युद के अलावा और कोई दूसरा राध्तन डीՃ और उन्हों ने युदध का आदेश दिया और किले का दर्वाजा खोलकर युद के लिए तयार हो उनकी सेना भी हार गई और अलावदिन खिलजी में चिक्तोर के खिले को भीत लिया युद्ध में राजा रतन सेंग और अन्य राजपूत युद्धा की मारे जाने की खबर सुनकर रानी पद्मावती ने जोहर करने का निर्ने लिया जोहर एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें सारी महिलाएं अपने गुश्मन के साथ रहने की बजाए पैन को विशाल अगनी कुंड में निच्छावर कर देती हैं जग अलाओ दिन खिल जी खिले के अंदर रवेश करते हैं तो उनके हाथ लगती है सिर्क निराशा, जुआ और राक कहा जाता है आज भी चिप्तोर की महिलाओ को और रानी पद्मावती के जोहर करने की बात को लोग आज भी गर्व से याद करते हैं कहते हैं राजपूत सर कटा सकते हैं लेकिन सर जुका सकते नहीं